कुछ बच्चे Negative Marks से परेशान रहते हैं कि पेपर में उन्हें क्वेश्चन तो खूब क-, जब अटैम्प्ट करते हैं तो उनके मार्क्स बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाते हैं। तो मैं देखो इसमें ये बोलना चाहूँगा, पहली बार तो अगर मेरे से एक थंब रूल पूछा जाए, गलतियाँ तो होंगी होंगी, किसी भी फॉर्म में गलतियाँ होंगी, उसको मिनिमाइज़ करने की कोशिश कर सकते हैं। बिल्कुल परफेक्ट, अ, करने की कोशिश करेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा हमारा टाइम जाएगा पेपर में और नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत कम अटैम्प्ट हो पाएंगे। तो there has to be a balance between speed and accuracy. तो, अ, as a thumb rule I will say कि टेन परसेंट के अंदर अंदर अगर हमारे, अ, क्वेश्चन गलत हो रहे हैं तो कोई चिंता की बात नहीं है और वहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं कि हम सब कुछ छोड़ के इसी टेन परसेंट को हम जीरो परसेंट पे लाने की कोशिश करें, वो एफर्ट वेस्टेड होगा। बट अगर टेन परसेंट से ज़्यादा है फिर तो, फिर हमें थोड़ा सा रुक के सोचना चाहिए कि हम क्या गलती कर रहे हैं। अगर मान लिया किसी भी पेपर में मैंने एक क्वेश्चन पढ़ा, ठीक है, और क्वेश्चन हो सकता है कि मैंने गलत पढ़ लिया हो, ये ठीक है, तो अगर तुम टेस्ट दोगे तो इस तरह की गलतियां नहीं होनी चाहिए कि हमने क्वेश्चन गलत पढ़ लिया, उसने नॉट लिखा था हम नॉट नहीं पढ़ पाए, इस तरह की सिली मिस्टेक तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए काफ़ी टेस्ट देने के बाद। अ, फिर भी पेपर के प्रेशर में हो सकता है कि इक्का दुक्का मेरे से सिली मिस्टेक हो जाए, हो सकता है किसी क्वेश्चन में, अ, पीएनसी के क्वेश्चन में उसे पता था कि ये, ये गलती करेगा, इस हिसाब से सोचेगा, उसने पहला ऑप्शन वही डाल दिया हो, हम उसी की ट्रैप में गिर गए। तो ऐसा इक्का दुक्का क्वेश्चन में हो सकता है, हर क्वेश्चन में नहीं हो सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि हम पचास क्वेश्चन ट्राई करें, दस क्वेश्चनों में यही हो रहा है हमारे साथ। उसका मतलब क्या है कि फिर तो जो बाकी के हमारे चालीस क्वेश्चन सही हो गए उन पर भी क्वेश्चन मार्क लग गया। उसका मतलब ये कि शायद मेरे को चीज़ें पूरी तरह से समझ में नहीं आई, मैंने आधी चीज़ें ऐसी हिट एंड ट्रायल मारा है तो उसमें कुछ सही हो गए कुछ गलत हो गए। This should be kept in my mind. कुछ बच्चे ऐसे भी करते हैं कि बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी स्पीड करने की कोशिश में, बहुत फास्ट कैलकुलेट करने की कोशिश में वो गलतियाँ ज़्यादा करते चले जाते हैं, तो वो हमारे दिमाग में नहीं होना चाहिए। अगर तुम बहुत ज़्यादा स्पीड बढ़ाने की कोशिश करोगे पेपर के अंदर बैठ के तो हार्डली एक आध क्वेश्चन एक्स्ट्रा कर पाओगे, बट पीछे हो सकता है कि तुम चार पांच क्वेश्चन गलत करके चले आओ। और किसी किसी क्वेश्चन में ऐसा भी होता है कि स्टक कर जाते हैं, हमने क्वेश्चन पढ़ा नहीं है और जल्दी जल्दी सोचने की कोशिश करें, जबकि मैंने क्वेश्चन प्रॉपरली समझा ही नहीं कि क्या बोलने की कोशिश कर रहा है। तो there has to be a balance और हमें इस चीज़ पे ज़रूर ध्यान देना चाहिए अगर वो हमारा टेन परसेंट का बैरियर क्रॉस कर रहा है। अ, अगर मान लीजिए मैं खूब क्वेश्चन अटैम्प्ट कर रहा हूँ, खूब गलत हो रहे हैं, तो मेरे को नंबर ऑफ अटैम्प्टेड क्वेश्चंस थोड़ा सा कम करना चाहिए। तो ऐसा हो सकता है कि मैं पाँच क्वेश्चन कम ट्राई करूँ तो मेरे मार्क्स ज़्यादा आ जाएँ, मतलब गलतियाँ कम हो उसकी वजह से नेट मार्क्स ज़्यादा आ जाएँ, which is a, better situation. तो I hope it will be useful for you. All the very best.